भारत मता की भाई ऐसी आवाद नहीं चलेगी चौबीस और पत्चीस में मोदी जी के नेत्रुत में यहां सरकार बनानी है क्या नहीं बनानी है तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाओ उठाओ उठाईए दोनों हाथ विजाई के संकल्प का मुठी भीचिये और प्रचंड वाद से बोलिये भारत मता की मांच उपर उपस्तित हमारे प्रदेश अध्यक्स और विदान परिशत के नेता श्रीमान समराट चोधरी जी यहां के पूर्व सांसद और लोगसभा के सांसद मेरे साथी मंत्री श्रीमान गिर्राज जी श्री नित्यानंद राई जी श्री अस्विनी कुमार चौबे जी शीव राव साइब पाटिल दानवे जी सुसिल मोदी जी डॉक्टर संजय जैस्वाल जी प्रतिपक्स के नेता भाई विजाई कुमार सिना जी अमारे वरिष्ट सांसद राधा मोहन बाबु जी श्री हरीष द्रिवेदी जी श्री संबू सरन पटेल जी श्री राकेश सिना जी श्री विवेक ठाकूर जी विखुबाई दलसानिया जी सुनील ओजा जी नागेंद्र जी तार क्रिशोर प्रसाद जी बहन रेणू देवी जी स्रीमान प्रेम कुमार जी श्री नंकी सोर यादाव जी स्री मंगल पांडे जी स्री सेनवाज उसेन जी स्री राजेंद्र गुप्टा जी और आज नवादा की इस पावण भुमी पर आये हुए प्यारे भाईयों बेहनों माताओं और मेरे जीगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार मित्रों आज मवाद नवादा की इस इत्यासिक भुमी पर जीस प्रकार से जर्रे जर्रे पर आप लोग दिखाई पड़ते हैं यह बताता है कि 2024 में फीर से एक बार मोदी जी बिहार में सभी की सभी सीटे जितने जा रहे हैं माताओ भाईयो बेनो आज मैं लोग सभा प्रवास के तहट नवादा आया हूं इसके पहले सुबे में जो सासा राम जाना था महान समराट असोग की जन्म जहनती के निमीत एक बहुत बड़ा सम्मेलन रखा था मगर दुर्भाग या पूर्श्थिती हुई सासा राम में लोग मारे जा रहे हैं गोलिया चल रही है तीयर गेस शूट रहे हैं मैं वहाँ नहीं जा पाया मैं सासा राम की जन्ता का यहीं से समा मांगना चाहता हूं और मैं कहना चाहता हूं मैं सासा राम जरूर आऊंगा मेरे अगले दौरे में सासा राम में ही महान समराट असोग की स्मूती में एक सम्मेलन करने का काम हम करेंगे भाई और बैनों बिहार में मैं इस्वर से कामना करता हूं कि बिहार में जल्दी से सांती की स्थापना हो सरकार को कहने का कोई मतलब नहीं है मैंने सुबे गवर्नर साब को फोन किया तो लल्लन सिंग जी बुड़ा मान गए कि आप क्यूं बिहार की चिंता करते हो अरे भाई मैं देश का घुरू मंत्री हूं बिहार की कानून और व्योस्ता भी यह देश का एक हिस्सा है आप नहीं समाल सकते इसलिए हम चिंता करें और मित्रो जिस प्रकार की व्योस्ता यहां पर साशन में बनी है मुझे बताईए जिस सरकार में जंगल राज के प्रणेता लालू प्रसाद यादव की पार्टी उपस्तितों वो सरकार बिहार में सांती ला सकती है क्या बताईए ला सकती है ला सकती है नितीज बाबू सत्ता की भूख ने आपको लालू प्रसाद यादव जी की गोदी में बैठने के लिए मजबूर कर दिया हमारी कोई मजबूरी नहीं है बिहार की जनता के बीच में जाएंगे जन जन को जागरुक करेंगे और ये महागठ बंदन की सरकार को उकाड कर भैंक देंगे मित्रो मैंने ऐसी स्वार्थी सरकार नहीं जब देखी है एक व्यक्ति को बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ ये एक व्यक्ति को प्रतान मंत्री बनना है और लालू जी के बेटे को मुख्य मंत्री बनना है इसमें बिहार की जन्ता को पीछ रहे हैं मैं आज लालू जी को भी कहने आया हूँ लालू जी नितिस बाबू को आप जानते हो प्रतान मंत्री वो बनने से रहे वहाँ जगे खाली नहीं है देश की जन्ता ने तै किया है तीसरी बार भी नरेंद्र मोदी जी प्रतान मंत्री बनने वाले हैं और अगर मोदी जी प्रतान मंत्री बने तो नितिस बाबू कभी आपके बेटे को मुख्य मंत्री नहीं बनाएंगे आप भी गलत फैमी में हो नितिसी भी गलत फैमी में है मगर बिहार की जन्ता गलत फैमी में नहीं है बिहार की जन्ता स्पष्ट रूप से नीनाई करकर बैठी है के बिहार की चालीस की चालीस सिटों पर नरेंद्र मोदी जी का कमल खिलने वाला है और नवादा में भी नवल कमल खिलने वाला है भाईो बैनो यह सरकार है बूरी नियत की बूरी निति की सरकार है बेड़ सरकार है ब्रश्टाचार का बी आरा जक्ता का ए और दमन का डी तीन मिलकर यह बेड़ सरकार बनी है यह बूरी सरकार को उखाड कर फैक दिना है मित्रों सरकार के सयोगी जे है वो भी विदायक हरोज हरोज नितिस बाबु का विरोध कर रहे हैं वो भी जन्ता के विरोध का सामना कर रहे हैं इनके आधे MP बाजब के दरवाजे खट-खटा रहे हैं और मैं पर गए एक बाजब स्पष्ट कहड़ देता हूँ किसी की मन में ये संसय हो कि चुनाव के परिणामों के बाज नितिस बाबु को फिर से बाजबाए NDA में लेगी तो मैं बिहार की जन्ता को स्पष्ट कह देना चाता हूँ और ललन बाबु को भी स्पष्ट कहना चाता हूँ आप लोगों के लिए बाजबा के दर्वाजे हमेशा के लिए बंद हो चुके हैं माताओ भाईो बेनो माताओ भाईो बेनो आपके नारे बता रहे हैं जन्ता भी चाती है कि अब नितीज बाबु को वापीस न लिया जाए यही चाते ना आप यही चाते ना यही चाते ना यहसा ही होगा आप चिंता मत करिए यह जाती वाद का जैर गोड़ने वाले नितीज बाबो और जंगल राज के प्रनेता लालु प्रसाद अब यह दोनों के साथ बारतिय जन्ता पार्टी कभी रातितिक सपर नहीं तै कर सकती मैं बिहार की जन्ता को कह कर जाना चाहता हूं मित्रों यह वादा खिला भी करने वाली सरकार है और साथ सत्ता की लालत देखे लालु जी के बेटे ने नितीज जी को साप कहा मैं फिर से बोलता हूं साप कहा पल्टू चाचा कहा दोखे बाज कहा लाल जी कहा अहंकारी कहा अरे गिरगी तक के डाला मगर नितीज बावो प्रदान मंत्री बनने के मोह में आज उनके साथ चले गए हैं इनके ब्रश्टाचार के कारण नवादा में खाद नहीं मिलता है बीच की काला बजारी होती है नवादा वालो चिंता मत करो 24 के बाद लोग सबाद चुनाव के बाद इस सरकार अपने ही वजन से घिरने वाली है और भारतिय जन्ता पार्टी के कमल की सरकार बनने वाली है आप जो मोदी मोदी के नारे लगा रहे हो ना वो मोदी जी ही काला बजारी और भ्रश्टाचार से आपको मुक्ति दिलाएंगे मोदी जी ही बिहार में कानून और व्यवस्ता ठीक्स करेंगे मित्रो बिहार के अंदर डेरी की भी अनेक संभावनाये पड़ी है मोदी जी सहकारिता क्षेत्र में दो लाग गामी डेरिया बनाना चाहते है भाजपा की सरकार बनने के बाद बिहार की हर पंचायत में कॉपरेटिव डेरी बनाने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार करेगी मित्रो मोदी जी ने ये नवादा के विकास के लिए डेर सारे काम करें है कि उल नवादा गया रेल लाइन उल 1292 करोड में इसका दोहरी करण और इलेक्ट्रिफिकिसन किया वारिस लिंग गंज की विधान सबा में नया रेलवे ओवर बीच बनाया बकत्यार पूर से रजोली फोर लेंड रोड निर्मान कारियत चल रहा है नवादा से दिल्ली लो मैं अभी बात कराओं और आवा जा गई नवादा से दिल्ली प्रेन भी चालू कर दी गई है नवादा से पावापुरी रेलवे लाइन का सर्वे का काम चालू हो गया है पावापूरी से नवादा तेटीस किलो मिटर लंबा रेल खंड बनाने का काम भी इस सर्वे के बाद चालू होगा इसलामपूर नटे सर रेल खंड का काम पूरा कर दिया गाया है नवादा के रजोली में बर्रा गाउं में सैकडो एकर बंजर जमीन में प्रदान मंत्री माइक्रो इरिगेशन योधना के तहट वन ड्रॉप मौर क्रॉप के तहट खेती चालू हुई है बिहार सरिप से नवादा के लिए फोर लेंड रोड बंड चुका है नवादा के वारसली गंज में एक सो बतीस ओब्लिक तेटीस किलो वट का नया विद्यूत सब्स्ट्रेशन और ट्रांस्मिशन लाइन डाल दिया गया है नवादा घाट से गमरा तक सडक निर्मान का काम चालू हो गया है नवादा के रजोली में दो हजार मेगा वोट परमानू क्षमता विद्यूत उत्पादन की योधना बन चुकी है और इसके साथ मैं आज कि नितिस बाबु को पूछना चाहता हूं नितिस बाबु आपके जीवन में आपने कई पार्टिया बडली हैं कई लोगों को धोखा दिया है मगर एक बार जीश यूपिये में आप गए हो लालू प्रसाद जी के साथ गए हो इसने बिहार को क्या दिया बताईए 2009 से 2014 में बिहार को सिर्फ पचास अजार करोड उप्या केंडर ने दिया था कितना दिया था मित्रो पचास अजार करोड और 14 से 19 में मोदी जी ने पचास अजार से बढ़ा कर एक लाख नो हजार करोड बिहार को देने का काम किया है यह मैं बजेट के अबंटन की बात करता हूं और करके निर्धारन में 9 से 14 तक 1,36,000 करोड दिया था और मोदी जी ने 14 से 19 में 2,83,453 करोड दिया दो गुना पैसा ज्यादा दिया है मित्रो प्रदान मंत्री गरिब कल्यान योदना के तहट बिहार में 8 करोड 70 लाख लाभूकों को 2 साल से मुप्त अनाद दिया जा रहा है हर मैने 14 लाख मेट्रिक टन अनाज बिहार के गरिवों को मोदी जी मुप्त में दे रहे है मुप्त में दे रहे है माताओ भाईयो बेनो बिहार में 85 लाख किसानों को हर साल 6000 रुपिया देने का काम हो रहा है एक पॉइंट एक करोड एक करोड दस लाख माताओ बेने जोड से ताली बजाए एक करोड दस लाख माताओ को गेज का सिलिंडर देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है आयुस्वमान भारत योदना के तहट 85 लाख लोगों को मुपत इलाज की व्योस्ता की है लगबग लगबग प्रदान मंत्री आवास योदना के तहट 40 लाख लोगों को आवास देने की योदना बनी है एक करोड एक सट लाख सोचाले बना चुके है डेड करोड आवास में दल से जल पहुचाने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया है और मित्रो मोदी जी ने देश को सुरक्सीत करने का काम किया है मुझे बताओ नावादा वालो एक कस्मीर हमारा है या नहीं है जोड से बोलो है या नहीं है मैं राज्ये सबा में बिल ले कर गया इलालू प्रसाद यादव और नितिस कुमार जदयू हमारे साथ थे जदयू वाले फिर भी विरोध किया और कहने लगे मत अटाईए मत अटाईए एक तुरुष्ट्री करण की राद नितिक के कारण अतंक वाद चलता था मोदी जी ने पांच अगस्त 2019 को धारा 370 हटा कर कस्मीर को हमेशा के लिए भारत के साथ लो दिया माताओ भाईयो बेनो मुझे बताओ अयोध्या में स्री राम का मंदिर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए अरे अंट तक बोलिया बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए एक कॉंग्रेस जदयू आरजेडी मम्ता डीम के सब इसका विरोध करते थे मोदी जी ने एक दिन सुबह राम मंदिर का सिला न्यास कर दिया और आसमान से भी उंचा राम मंदिर बनने की सुरुवाथ हो गई है वित्रो शुरुवाथ हो मोदी जी ने हमारी संस्कूथिक दरोहर कोई पुनञ निर्मान का काम किया है और आज है आज समग्र बिहार चिन्ता कर रहा है विहार के बिहार सरिप में आग लगी है कि सासाराम में आग लगी है बिहार शरीप नालंदा तो नद्दी की है चिंता हो रही सब को मैं आपको कहता हूं 24 में मोदी जी को पूर्ण बहुमत दीजिए 40 में 40 सिटे और 25 में भाजपा की सरकार बनाईए ये दंगा करने वालों को उल्टा लटका कर सिधा करने का काम ये भारतिय जन्ता पार्टी करें हम तुरुष्ट्री करण में नहीं मानते हम वोट बैंक की राद्दिती नहीं करते हैं हमारे सासन में दंगे नहीं होते हैं माताओ भाई और बैनो इतनी बड़ी संक्या में जहां तक नजर जाए भीड़ी भीड दिखाई पड़ती है मुझे बताईए बिहार की 40 की 40 सिटे मोदी जी को देंगे क्या सुनाई नहीं पड़ता है मोदी जी को दिल्ली में जोर से बुलिया देंगे क्या हर सीट पर कमल खिलाएंगे मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाएंगे दोजार पचीस में पूर्ण अभाउमत की बादपा सरकाल आएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए विजाए के संकल्प की मुठी बीचे और प्रचंड वाद से बोलिये बारत मता की बारत मता की बारत मता की बनी वने वने में दे बारत मं में सर्जी and में में सर्जीं दावब में सर्जीं दावब नजर बादी दिनने बाद